Students, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे parikshaadhyayan के मॉडल पेपर थर्ड के do as directed. इससे पहले की वीडियोस में हमने मॉडल पेपर फर्स्ट और मॉडल पेपर सेकंड के do as directed detail में समझ लिए थे। I hope आपने उन वीडियोस को ज़रूर देखा होगा। और आज हम समझने वाले हैं मॉडल पेपर थर्ड के do as directed. तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपकी जो parikshaadhyayan है उसमें जो क्वेश्चन के आंसर्स दिए गए हैं उनमें से कुछ क्वेश्चंस के आंसर रॉन्ग हैं। जी आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि आपकी जो parikshaadhyayan में सॉल्यूशन है उसमें कुछ क्वेश्चन के आंसर रॉन्ग दिए गए हैं। सही आंसर क्या है जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हम आ गए हैं मॉडल पेपर थर्ड पर और डायरेक्टली मैं आपको लेके चलता हूँ do as directed पर। ठीक है, ये 2023 की parikshaadhyayan के मॉडल पेपर थर्ड के do as directed है। ठीक है, पहला question, how many books are being sold by him. अब करना क्या है, चेंज इनटू एक्टिव वॉइस। अब देखो एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि 90% एक्टिव से पैसिव वॉइस बनवाया जाता है, लेकिन 1% कभी-कभार ऐसा हो जाता है कि आपको पैसिव वॉइस दे दिया जाता है और आपसे कहा जाता है कि आप उसको एक्टिव वॉइस में चेंज करो। ठीक है, जैसा कि इस क्वेश्चन में दिए गए हैं। तो अब देखो ये कैसे बनेगा। सबसे पहले तो देखो ये इंटेरोगेटिव है, how many से यूज़ हो रहा है, how many books. तो इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हम सबसे पहले इसको एक्टिव में बनाना है, तो पहले हम यहाँ पे how many लिखेंगे, क्योंकि how many starting में यूज़ होता है जो कि क्वेश्चन वर्ड है। तो मैं राइट कर देता हूँ how many, और बुक्स how many के साथ ज़रूर आता है, क्योंकि how many के साथ प्लूरल काउंटेबल आता है, तो स्टार्टिंग में चाहे वो एक्टिव हो चाहे पैसिव हो, दोनों में यूज़ होता है। ठीक है, तो स्टार्टिंग में हमने राइट कर लिया how many books. ठीक है, इसके बाद देखिए इंटेरोगेटिव है तो यहाँ पे हमें हेल्पिंग वर्ब चाहिए, और हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे लगेगी इज, क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, यहाँ पर इज लगेगी। क्यों लगेगी अभी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि देखो सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, यहाँ पे आपको बाय के बाद हिम दिया है, बाय के बाद हिम है, तो जब हम इसको एक्टिव में चेंज करेंगे तो हिम का क्या हो जाएगा, ही। जैसे कि ही का हिम होता है तो हिम का ही हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे how many books is, इसके बाद हम यहाँ पर लिख देंगे he is ही। ठीक है, इसके बाद हमें वर्ब में I N G लगाना है, तो I N G कैसे लगेगा, S E double L I N G, और हम लगा देंगे question mark. How many books is he selling, कितनी किताबें वह बेच रहा है। पैसिव वॉइस में दिया जा रहा था how many books are being sold by him, क्योंकि देखो ये जो आर और बीइंग यूज हो रहा है ये प्रेजेंट कंटिन्यूज में यूज होता है। किस में यूज होता है, प्रेजेंट कंटिन्यूज में। सेंटेंस हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूज का था, तो हमारा एक्टिव भी प्रेजेंट कंटिन्यूज में ही रहेगा। How many books Is he selling, ठीक है। अब ये मत देखना कि बुक से तो यहाँ पे आर क्यों नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे देखो सब्जेक्ट ही है और ही के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब हमारी इज यूज होगी, ठीक है। पैसिव वॉइस में बुक्स के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आर लगी थी, क्योंकि पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस माना जाता है, ऑब्जेक्ट को पहले रखा जाता है, और हमारे एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दिया जाता है, ठीक है। यही डिफरेंस होता है, ठीक है। बाकी पैसिव वॉइस की पूरी सीरीज हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप उसको देख लीजिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल इसका आंसर मैंने आपको बता दिया है, how many books is he selling, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये देखो हु बिल्ड द ताजमहल, ठीक है, इसी का आंसर रॉन्ग दिया है आपके parikshaadhyayan में। देखो इसका राइट आंसर क्या बनेगा, पहले देखो इसको ही पैसिव बनाना है। हु से स्टार्ट हो रहा है तो हु का क्या करते हैं, मैं आपको स्टार्टिंग कर देता हूँ। पहले तो देखो ये हु के बाद बिल्ट लिखा हुआ है, बिल्ट किसकी सेकंड फॉर्म है, बिल्ड की। बिल्ड मतलब बनाना और बिल्ट मतलब बनाया, बिल्ड से बनता था बिल्डिंग, ठीक है ना, बिल्डिंग। तो ये हमारी वी वन होती है, और यहाँ पे क्या दी है, वी टू दी है। सेंटेंस हमारा पास्ट Indefinite Tenses का है, कौन से टेंस का है, पास्ट Indefinite Tenses का, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब देखो कैसे बनेगा। हु को तो हम रिप्लेस कर देंगे बाय हुम से, तो हम यही करते हैं। सबसे पहले हु की जगह पर हम लिख देते हैं बाय हुम, ठीक है। इसके बाद हमें चाहिए हेल्पिंग वर्ब, क्योंकि एक्टिव हो चाहे पैसिव हो <clears throat> तो दोनों में सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखना है कि सेंटेंस अगर हमारा इंटेरोगेटिव है तो हेल्पिंग वर्ब हमारी पहले ही आएगी, और अगर क्वेश्चन वर्ड है तो वो हेल्पिंग वर्ब के भी पहले आता है। तो बाय हुम के बाद हमें हेल्पिंग वर्ब चाहिए। अब देखो हु बिल्ड द ताजमहल, तो बाय हुम यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे वाज। अब क्यों लगाएंगे पूछो भाई, ऑब्जेक्ट हमारा द ताजमहल है तो ताजमहल के पहले वाज आएगा, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी, बाय हुम वाज। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं द, द ताजमहल, मैं ताजमहल को जैसा का तैसा राइट कर देता हूँ, by whom was the Taj Mahal. इसके बाद हम लिख देते हैं B U I L T built third form, क्योंकि वी टू और वी थ्री सेम है, और क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। By whom was the Taj Mahal built, ठीक है, ये इसका राइट आंसर होगा। बाय हुम, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब वाज और फिर द ताजमहल बिल्ट। अब आपके parikshaadhyayan में क्या दिया है, आपके parikshaadhyayan में जो आंसर दिया है वो जो आपका वाज है, वाज को दिया है ताजमहल के बाद, यानी ताजमहल के बाद वाज दिया है parikshaadhyayan में। क्या दिया है, वाज, जो कि रॉन्ग है। ताजमहल के बाद नहीं, बाद नहीं आएगा, ताजमहल के पहले आएगा, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब ऑब्जेक्ट के पहले आएगी। जैसे एक्टिव में हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आती है तो पैसिव वॉइस में हेल्पिंग वर्ब ऑब्जेक्ट के पहले आएगी, तो वाज पहले आएगा, बाद में नहीं आएगा। By whom was the Taj Mahal built, इसको सही कर लीजिएगा, करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, नोटबुक में, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो कि हमारा सी नंबर का his brother caught fish, negative में चेंज करना है। कॉट किसकी सेकंड फॉर्म है? कैच की, C A T C H, catch मतलब पकड़ना, कॉट मतलब पकड़ा। तो पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस इसको हमें नेगेटिव में चेंज करना है, तो कैसे करोगे? पहले हम लिख लेते हैं subject his brother, B R O T H E R. इसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे डिड, देन हम लगाएंगे नेगेटिव बनाने के लिए नॉट, और कॉट की first form catch, C A T C H, catch. फिर क्या है भाई? फिश है, तो यहाँ पे हम राइट कर देंगे F I S H, fish. His brother did not catch fish, his brother did not catch fish, ये हमारा निगेटिव हो गया, ठीक है। हिज ब्रदर सब्जेक्ट अपने जगह पर है, हेल्पिंग वर्ब डिड लगाई बिकॉज हमारा सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में था और हमने कॉट को वी वन से रिप्लेस कर दिया, तो कैच इसकी फर्स्ट फॉर्म हो गई, ठीक है। His brother did not catch fish, ये राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं next, E, they accepted our invitation but did not come to the party. The underline clause, आपको ये बताना है कि ये कौन सा क्लॉज है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक वर्ड आपको मिलेगा बट, बट कंजक्शन है, और ये जो बट है एंड कंजक्शन यूज होता है हमारा कोऑर्डिनेट क्लॉज में। क्यों होता है? क्योंकि देखो बट जो है ये अपोजिट वाली बातें बताता है सेंटेंस में, ये एक कॉन्ट्रास्ट होता है, यानी कि विरोधाभास होता है। देखो एक तो उन्होंने क्या करा कि दे इनवी-, दे एक्सेप्टेड और इनविटेशन, उन्होंने हमारे इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया लेकिन पार्टी में नहीं आए, but they don't come to the party. तो बट कभी सेम थिंग्स नहीं बताता, अपोजिट थिंग बताता है। कैसी थिंग बताता है? अपोजिट, अपोजिट। एक पॉजिटिव सेंटेंस होता है तो दूसरा नेगेटिव होता है, ठीक है। और ये बट जो है ये कोऑर्डिनेट क्लॉज का कंजक्शन है, तो राइट आंसर इसका फोर होगा, कोऑर्डिनेट क्लॉज, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा F, the book is a holy book, you gave me the book. अब इसको करना क्या है, combine the sentence using relative clause. Relative clause से कंबाइन करना है, तो यहाँ पे देखो the book non living thing है, सब्जेक्ट है, और यहाँ पे द बुक ऑब्जेक्ट है, तो इसको हम कनेक्ट करेंगे दैट से। जब भी हमारा बाद वाला सेंटेंस में नॉन लिविंग थिंग ऑब्जेक्ट हो तो दैट लगाते हैं, सब्जेक्ट होता तो विच लगता है। पर्सन वाली बात नहीं चल रही तो यहाँ पे हु और हुम तो बिल्कुल नहीं आएगा, बिकॉज हु और हुम का यूज़ करते हैं पर्सन के लिए, लेकिन यहाँ पे the book non living thing है, the book non living thing है, और ये ऑब्जेक्ट है यहाँ पे द बुक, इसलिए इसको हम कनेक्ट करेंगे दैट से। देखो भाई कैसे होगा, पहले हम लिख लेते हैं द बुक, द बुक, ठीक है। द बुक हमने स्टार्टिंग में लिख दिया, इसके बाद दूसरा जो द बुक है ये वाला, ये हट के लगेगा दैट, ठीक है, ऑब्जेक्ट हटा, द बुक दैट। इसके बाद क्या है, यू गेव मी, तो यहाँ पर राइट कर देंगे यू गेव मी। अब क्या बचा, इज अ होली बुक, इसके बाद बचा तो इसको यहाँ पे लिख दीजिए इज अ holy book, ठीक है। The book that you gave me is a holy book, पुस्तक जो तुमने मुझे दी थी एक होली बुक है, ठीक है। तो यहाँ पे दैट से कंबाइन कर देंगे, समझ में आया ना। इस तरह से इसको कंबाइन किया जाएगा। अभी टाइम लगेगा क्योंकि मैं आपको सॉल्यूशन बता रहा हूँ और बाकी ये जो सीरीज़ है इस सीरीज़ में मैं आपके कंजक्शन है, क्लॉजेज है, सब कुछ एक्सप्लेन कराऊंगा, डिटेल में एक्सप्लेन कराऊंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। लास्ट वाला जी नंबर का, if you join the army you will get a good salary. अगर आप आर्मी ज्वाइन करते हैं तो आपको अच्छी सैलरी मिलेगी। अब देखो भाई, अगर हम अनलेस से यूज़ करें तो इसका मीनिंग बदल जाएगा, क्योंकि अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं, इसका मतलब होता है यदि नहीं, और इफ़ का मतलब होता है यदि। तो हम इसको क्या करेंगे, पहले इफ़ को हटाकर हम लिखेंगे unless, unless you join the army comma unless you join the army. यदि आप आर्मी ज्वाइन नहीं करते तो बाद वाला सेंटेंस बन जाएगा negative, you will not get a good salary. Unless you join the army you will not get a good salary. इसका मीनिंग बदल गया। अगर आप आर्मी ज्वाइन नहीं करते तो आपको सैलरी नहीं मिलेगी, अच्छी सैलरी नहीं मिलेगी। तो बाद वाले सेंटेंस को हमने निगेटिव बना दिया, क्योंकि अनलेस से अब नेगेटिव मीनिंग निकल रहा है, इफ से पॉजिटिव मीनिंग निकल रहा था, अनलेस से नेगेटिव मीनिंग निकल रहा है। भाई सीधी सी बात है, if you join the army, यदि आप आर्मी ज्वाइन करते हो तो आपको अच्छी सैलरी मिलेगी, और यदि आप आर्मी ज्वाइन नहीं करते हो तो आपको अच्छी सैलरी नहीं मिलेगी, क्योंकि आप ज्वाइन ही नहीं करोगे तो सैलरी कहाँ से मिलेगी। घर बैठे तो सैलरी कोई देने वाला नहीं है आपको, ठीक है ना। बस तो इस तरह से मैंने आपको do as directed एक्सप्लेन करा दिए हैं। और समझने वाली बात और नोट करने वाली बात यह है कि जो बी नंबर का था इसको आप करेक्ट कर लेना। जो मैंने आपको बताया था कि जो हेल्पिंग वर्ब आपके आंसर में parikshaadhyayan में दी गई है, द ताजमहल के बाद वाज दिया गया है, जबकि ताजमहल के पहले आएगा वाज, ठीक है। क्यों आएगा ये मैंने आपको बता दिया है। अब हम जल्दी मिलेंगे इसके लास्ट पार्ट में जो कि फोर्थ नंबर का है, ठीक है। ये हमारा कमिंग सून है model paper का फर्स्ट सॉल्यूशन, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अपने सभी दोस्तों को भी हमारे चैनल के बारे में बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.